हेलो एवरीवन, ये वीडियो है Assembler का। इसमें हम ये देखेंगे कि Assembler kya hai, इसका एक एग्जांपल, ताकि हम अच्छे से समझ पाएँ कि Assembler kya hai और ये कैसे काम करता है। Then इसके Advantages और Disadvantages को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के रिलेटेड जो अदर टॉपिक्स हैं उसका यहाँ पे आपको सीक्वेंस दिया गया है। ये सारे टॉपिक्स आपस में इंटरलिंक करते हैं और इन सभी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, तो आप इन सभी टॉपिक्स को गो थ्रू कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं Assembler के मीनिंग से। जैसा अभी तक हमने समझा, computer अंडरस्टैंड करता है Machine Language को, जो कि है 0 एंड 1। तो स्टार्टिंग में जब computer को इन्वेंट किया गया था, अगर उस समय हमें computer को कमांड देनी होती थी तो वो हम 0 एंड 1 की फॉर्म में देते थे, लेकिन ये हमारे लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट था। अगर आपको इंग्लिश आती है और ये कहा जाए कि आपको स्पेनिश सीखनी है, तो स्टार्टिंग में आपको वो लैंग्वेज सीखना काफ़ी डिफ़िकल्ट होगा। इसी तरह Machine Language में हमें सारे कोड याद रखने पड़ते थे, जो कि काफ़ी डिफ़िकल्ट था। इसीलिए इसमें एक इम्प्रूवमेंट करके बनाई गई Assembly Language। Assembly Language में निमोनिक्स का यूज़ किया गया स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस के लिए। अब ये स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस क्या हैं, जैसे कि एडिशन के लिए ऐड, सब्ट्रैक्शन के लिए सब, एक्सेट्रा। अब जैसा मैंने बताया कि computer अंडरस्टैंड करता है सिर्फ Machine Language को, जो कि है 0 एंड 1 को। तो यहाँ पे हम अगर ऐड और सब जैसे निमोनिक्स का यूज़ कर रहे हैं तो computer ने समझ नहीं पाएगा। इसलिए एक ट्रांसलेटर की ज़रूरत पड़ी जो इस Assembly Language को ट्रांसलेट कर सके Machine Language में, जिसे कहा गया Assembler। तो Assembler एक ट्रांसलेटर है जो कन्वर्ट करता है या ट्रांसलेट करता है Assembly Language को Machine Language में। Assembler पहला ऐसा इंटरफेस था जिसकी हेल्प से ह्यूमन मशीन के साथ कम्युनिकेट कर सके। अभी तक एक तरह से मशीन मशीन के साथ ही कम्युनिकेट कर रही थी, क्योंकि आप कोड दे रहे थे Machine Language में, आपको मशीन कोड याद रखने पड़ रहे थे, तो आप मशीन के साथ मशीन वे में ही बात कर रहे थे। अब यहाँ पे क्योंकि हमने कुछ इंग्लिश वर्ड्स लिए, निमोनिक्स लिए, तो यहाँ पे एक ह्यूमन ने कम्युनिकेट किया अब मशीन के साथ। नेक्स्ट देखते हैं Assembler का एग्जाम्पल। तो ये है हमारा सोर्स कोड। सोर्स कोड क्या है हमारा, जिसमें हम कमांड दे रहे हैं। तो यहाँ पे हम Assembly Language का यूज़ कर रहे हैं। Then ये सोर्स कोड क्या होगा, Assembler के पास जाएगा और Assembler काम करेगा ट्रांसलेटर का। वो ट्रांसलेट करेगा इस Assembly Language को ऑब्जेक्ट कोड, जिसे कहते हैं Machine Language, जो कि है 0 एंड 1। अब इस एग्जाम्पल को थोड़ा और अच्छे से समझते हैं। सबसे पहले जब हम Machine Language की बात करें, अगर हमें Machine Language में एडिशन करनी है 2 नंबर की, जो कि है 10 और 5, तो सबसे पहले अगर हमें एडिशन करनी है तो ऐड का जो बाइनरी कोड होगा हम वो लिखेंगे। Then 10 का जो बाइनरी कोड होगा हम वो लिखेंगे। Then 5 का जो बाइनरी कोड होगा हम वो लिखेंगे। Then हमारे पास इसका रिजल्ट आएगा, कैलकुलेट हो गए।
अब इसके बाद Machine Language पे एक इम्प्रूवमेंट आती है Assembly Language की। Assembly Language में जैसा मैंने बताया कि हम निमोनिक्स का यूज़ करते थे, जैसे कि ऐड, एम ओ वी, सब, जो भी हमारे एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन थे, इनके लिए हमने निमोनिक्स का यूज़ किया। तो अब अगर Assembly Language में हमें ऐड करना है दो नंबर को, सेम एग्जांपल लेंगे 10 और 5 को अगर हमें ऐड करना है तो यहाँ ऐड के लिए हम कोई बाइनरी कोड नहीं लिखेंगे, हम सिंपल ऐड लिखेंगे। देन 10 एंड 5 के लिए हम आगे बाइनरी कोड लिख देंगे, तो हमारे पास रिजल्ट कैलकुलेट होके आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी कितना सिंपल हो गया, हमें सिंपल अपनी लैंग्वेज में ऐड लिखना है, इसके लिए कोई भी बाइनरी कोड लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो Assembler क्या करेगा, अब अगर आपको एडिशन करनी है दो नंबर की जो कि हैं 22 एंड 24, तो सोर्स कोड जो आप कोड डालेंगे वो डालेंगे ऐड 22 का बाइनरी कोड, 24 का बाइनरी कोड। अब Assembler क्या करेगा, ऐड को कन्वर्ट कर देगा मशीन कोड में। 22 और 24 का बाइनरी कोड सेम रहेगा क्योंकि वो हमने कमांड ही Machine Language में दी है, तो हमारे पास आउटपुट जो है वो कैलकुलेट होके आ जाएगा जो कि है 46। अब एग्जाम्पल के बाद देखते हैं Assembler के एडवांटेजेस को। Assembler की हेल्प से जो कॉम्प्लेक्स जॉब थी उसे ईजिली रन किया जाने लगा। अब आपको निमोनिक्स की हेल्प से बाइनरी कोड याद करने की ज़रूरत नहीं है एडिशन मल्टीप्लिकेशन के, वो Assembler काम खुद कर देगा। ये मेमोरी एफिशिएंट था जिसकी वजह से लेस मेमोरी की रिक्वायरमेंट होती थी, फास्टर था, एग्जीक्यूशन में टाइम कम लगता था क्योंकि आप निमोनिक्स यूज़ कर रहे हैं, बाइनरी कोड नहीं लिखना है आपको तो एग्जीक्यूशन जल्दी होगा, कैलकुलेशन आपकी फास्ट हो जाएंगी। Assembler में रिजल्ट लेने के लिए लेस इंस्ट्रक्शन की रिक्वायरमेंट होती थी कंपेयर टू Machine Language। अब Machine Language में आप सारा प्रोसेस, सारी कमांड आप बाइनरी कोड में दे रहे थे 0 1 में, Assembler में निमोनिक्स ने आपकी हेल्प कर दी जिसकी वजह से आप इंस्ट्रक्शन कम देंगे और रिजल्ट उसका आपको जल्दी मिलेगा। देन अब देखते हैं Assembler की Disadvantages. Assembler ने निमोनिक्स को बाइनरी कोड में कन्वर्ट करके हेल्प तो की, लेकिन फिर भी काफ़ी टाइम और एफर्ट लगता था कोड को लिखने में। स्टिल Assembler काफ़ी कम्प्लेक्स और डिफ़िकल्ट था अंडरस्टैंड करने में। इसमें computer की ज़्यादा मेमोरी और साइज़ की ज़रूरत होती थी लॉन्ग प्रोग्राम्स को रन करने के लिए, जो कि Assembly Language में लिखे जाते थे। तो ये था Assembly Language का मीनिंग, example, Advantages और Disadvantages.
वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपके किसी भी टॉपिक के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं वहीं आपको रिप्लाई करके या फिर उस पर एक अलग वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसी तरह की हर अपडेट के लिए student notes channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.